हेलो फ्रेंड्स आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए वेज रोल की रेसिपी बहुत ही टेस्टी रेसिपी होती है लेकिन आज हम इसे बहुत ही खास तरीके से बनाएंगे यहाँ पे हम ब्रेड का यूज नहीं करेंगे बिना ब्रेड के ही यह बहुत ही टेस्टी सा जवाब होता है बच्चों को भी ये बहुत ही पसंद आएगा तो चलिए हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं बेजरोल बनाने के लिए यहां पे सबसे पहले मैंने गैस पे कड़ाई रख दी है और उसमें डाल रही हूं दो चम्मज के करीब तेल गरम हो जाने के बाद फि ते जीरा और लस्टूर अच्छी तरह से बून जाने के बाद फिर यहां पे मैं डिबन रही हूं एकक कप पानी आप बहुत ही पहले थ Tucson कहले चीजीजे लिंगे तो यहां पे मैं एक कप पानी डाल रही हूं उसी के साथ डाल रही हूं एक छोटा चम्मच ये कुटी हुई लाल मिर्च, आप इसकी जगह पे हरी मिर्च या लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, उसी के साथ डालेंगे नमक, नमक भी आप तेस के हिसाब से डालें, और सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे, और पानी में उबालाने का वेट क पानी में अब उबालाने लगा है, तो अब फ्लेम को लो कर देंगे, और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ, यह आधा कप बारिक वाली सूजी रवा, आपके घर में अगर बारिक वाली सूजी ना हो तो आप इसे मिक्सी ग्राइंडर में तो बारिक ग्राइंडर अपके ऑने तो अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ढख के रख देंगे थोड़ी देर सेट होने के लिए सूजी का पेस्ट देखिए नॉमल ठंडा हो चुका है पूरी तरह से हमें ठंडा नहीं करना है तो इसे मैंने एक अलग बाउल में ले लिया है अब यहां पर मैंने यह दो बड़े साइस के आलू को बॉल करके ठंडा कर लिया था उसे कद्दू कस कर लिया है इसे इसमें एट करेंगे और इसे एट करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सूजी के साथ देखिए अब ये डो जैसा बन गया है तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और इसकी स्टफिंग तयार कर लेंगे तो यहाँ पे मैंने गैस पे कडाई रख दी है और उसमें डाल रही हूँ एक चमबच के करीब तेल तेल गरम हो जाने के बाद फिर डाल रही हूँ दो हरी मिर्च अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्कीप कर दे उसी के साथ डाल रही हूँ एक बड़े साइस के प्याज को इस तरह से मैंने बारी कट कर लिया है इसे डाल रही हूँ यहाँ पे हमें स किम्ला मिल्च को इस थरह से मैंने कर लिया है इसे ढ़ा रही ही। उसी के साथ एक गाजर को भी बारी कट कर लिया हूं। यहाँ पर सब्सक्राइब से सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो सब इसक्न कुछे जागेद्स लेंगे तो बहुत टेस्टी लगते हैं तो यहाँ पे मैं इसे ढखके मीडियम फ्लेम पे कुक कर रही हूँ कि सबजिया जल्दी से सॉफ्ट हो जाए 2-3 मिनट के बाद ही देखिए सबजिया अच्छे तरह से सॉफ्ट हो चुकी है तो अब यहाँ पे हम मसाले अट कर लेंगे तो फ्लेम को हमें लो टू मीडियम पे रखना है तो मैं मसालों में डाल रही हूँ आधा छोटा चमच कश्मीरी लाल पाउडर आधा छोटा चमच धनिया पाउडर और 1-4 चमच ही हल्दी पाउडर डाल रही हूँ आधा छोटा चमच हमचुर पाउडर उसी के साथ डाल रही हूँ आधा छोटा चमच चाट मसाला यह से भी आप ध्यान से लाले क्योंकि हमने नमक भी ढाला है और चाट मसाले में भी नमक होता है तो ज़ुझी मसालों को डालके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और सबजीयों के साथ मसाले को एक मिनट कुक कर लेंगे सबजीयों के साथ मसाला अच्छे से कुक हो चुका है तो अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें फिर में डाल रही हूँ बहुत सारा हरा धनिया उसे भी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे स्टफिंग को अब हमारा स्टफिंग भी ठंडा हो चुका है तो चलिए अब हम रोल बना लेते हैं तो जो हमने सूजी का डो बना के रखा है उसमें से इस तरह से पोर्शन लेना है जितना हम रोटी बनाने के लिए लोई लेते हैं, उसी तरह से लेना है और उसे इस तरह से कटोरी जैसा शेप बना देना है फिर उसमें हम stuffing भरेंगे एक से डेर चमबच और इसे भरके इस तरह से दोनों तरफ से इसे प्रेस करके चिपका देंगे बहुत ही आराम से ये चिपक जाता है बिल्कुल खुलता नहीं है और फिर उसे हाथ की मदश से इस तरह से रोल कर देंगे जैसे हम bread roll को shape देते हैं उसी इसे हम fry कर लेते हैं तो fry करने के लिए गैस पर मैंने तेल रख दिया था तेल अच्छी तरह से गरम हो चुका है तेल को हमें बहुत अच्छी तरह से गरम कर लेना है और फिर flame को हमें medium कर देना है और यहां पर हम रोल डालेंगे बहुत सारा एक साथ नहीं डालेंगे नहीं इसमें कलर आ जाता है और बहुत ही कृस्पी यह बनते हैं तीन से चार मिनट के बाद ही देखिए रोल में बहुत प्यारा कलर आने लगा है तो इसी तरह से इसे हम फ्राइ कर लेंगे अब देखिए 5-6 मिनट हो चुका है और बहुत ही अच्छे से हमारे wedge roll ready हो चुके हैं और बहुत ही प्यारा सा color आ गया है तो इस stage पे अब हम इसे तेल में से निकाल देंगे और इसी तरह से बाकी rolls को भी fry कर लेंगे ये roll आप जब खाना हो तभी बनाए बना के अगर रखेंगे तो ये soft हो जाते हैं तो गर्मा गरम इसे बना के आप सर्फ करें आप आवाज से ही सुन सकते हैं कि wedge roll कितना क्रिस्पी बना है ready है गर्मा गरम wedge roll इसे आप सर्फ करें हरी चटनी के साथ सौस के साथ बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही क्रिस्पी होता है तो एक बार आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करना आप लोगों को बहुत पसंद आएगा और आप इसे जिसे भी सर्फ करेंगे खिलाएंगे कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे बिना ब्रेट के बनाया है तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना तो मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में नई रेसिपी के साथ